एक बार की बात है, किसी जंगल में एक चूहा रहता था। एक दिन जब वह अपने बिल की तरफ लौट रहा था तो उसने एक शेर को अपने गुफा में मज़े से सोते हुए देखा, जिसे देखकर उसे एक शरारत सूझी। वो चूहा शेर की गुफा में घुस गया और उछल कूद करने लगा और शेर के बाल खींचने लगा, जिससे शेर की नींद ही खुल गई। शेर ने गुस्से में चूहे को अपने पंजों में दबोच लिया। अब चूहा समझ गया था कि अब उसे शेर के गुस्से से कोई नहीं बचा सकता। चूहा बुरी तरह डर गया और रो रो कर शेर से कहने लगा, मुझे जाने दीजिए, मुझे मत मारिए, मुझसे भूल हुई। अगर आज आप मुझे जाने देंगे तो भविष्य में मैं आपकी ज़रूर कोई ना कोई मदद करूँगा, कृपया मुझे जाने दें। चूहे की बातें सुनकर शेर की हंसी निकल गई। शेर ने कहा कि तुम खुद इतने छोटे हो, मेरी क्या मदद करोगे। चूहे की विनती सुनकर शेर को उस पर दया आ गई और उसने चूहे को छोड़ दिया। चूहे ने शेर को धन्यवाद बोला और वो वहाँ से चला गया। कुछ दिनों बाद शेर खाने की तलाश में इधर उधर घूम रहा था, तभी अचानक किसी शिकारी के फैलाए जाल में फंस गया। शेर ने खुद को जाल से निकालने की भरपूर कोशिश की, लेकिन निकल नहीं पाया। काफ़ी देर कोशिश करने के बाद शेर ने मदद के लिए दहाड़ लगानी शुरू की। उसी वक्त वो चूहा उधर से गुजर रहा था। उसने शेर की दहाड़ने की आवाज़ सुनी। वो भागकर शेर के पास गया और शेर को जाल में फंसा देख चौंक गया। उसने बिना समय गंवाए जाल को काटना शुरू कर दिया और कुछ ही देर में शेर को उस जाल से आज़ाद कर दिया। चूहे की इस मदद से शेर की आंखें भर आईं और नम आंखों से शेर ने चूहे को धन्यवाद किया और दोनों बहुत अच्छे मित्र बन गए। तो इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमेशा दूसरों की मदद करनी चाहिए, क्योंकि जब हम दूसरों की मदद करेंगे तभी कोई हमारी मदद करेगा।